नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। एक जून से रोजाना 200 ट्रेन चलाएगा रेलवे। खबरों के अनुसार रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट में कहा है कि भारतीय रेल एक जून से टाइम टेबल के अनुसार प्रतिदिन 200 नॉन एसी ट्रेन चलाएगा, जिसकी ऑनलाइन बुकिंग शीघ्र ही शुरू होगी। उन्होंने कहा कि श्रमिकों के लिए बड़ी राहत, 200 श्रमिक स्पेशल ट्रेन चल सकेगी और आगे चलकर ये संख्या बड़े पैमाने पर बढ़ पाएगी। पीयूष गोयल ने राज्य सरकारों से अपील करते हुए ट्वीट किया कि राज्य सरकार से आग्रह है कि श्रमिकों की सहायता करे तथा उन्हें नज़दीकी स्टेशन के पास रजिस्टर्ड कर लिस्ट रेलवे को दे, जिससे रेलवे श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाए। उन्होंने श्रमिकों से आग्रह किया कि अपने स्थानों पर रहें, बहुत जल्द भारतीय रेल उन्हें गंतव्य तक पहुंचा देगा। झारखंड में अम्फान तूफान को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि झारखंड के उत्तरी पूर्वी जिले साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, जामताड़ा और दुमका में अम्फान तूफान का असर देखा जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार 20 साल में बंगाल की खाड़ी में इतनी भीषण चक्रवात तूफान नहीं आया है। अम्फान चक्रवात 225 किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़ रहा है। प्रवासियों की वापसी के लिए एक सप्ताह में छिहत्तर ट्रेन आएगी झारखंड। खबरों के अनुसार झारखंड के प्रवासी मजदूरों को लाने के लिए छिहत्तर अतिरिक्त ट्रेनों की मंजूरी दी गई है। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि देश के विभिन्न राज्यों से चौंसठ ट्रेन से लोगों को लाया गया है। इसके अलावा छिहत्तर ट्रेन एक सप्ताह के अंदर प्रवासियों को लेकर झारखंड पहुंचेगी। मजदूर धैर्य बनाए रखे, सभी मजदूरों को घर लाया जाएगा। झारखंड में आज सत्रह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जिसमें कोडरमा से तीन, हजारीबाग से छः, रांची से एक, रामगढ़ से एक, जमशेदपुर से एक, लातेहार से एक, लोहरदगा से एक, सिमडेगा से एक, गुमला से एक और सरायकेला से एक हैं। झारखंड में संक्रमितों की संख्या 231 से बढ़कर 248 हो गया है, जबकि 127 लोग स्वस्थ और तीन की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख छः हजार चार सौ अड़सठ है, जबकि बयालीस हजार तीन सौ सात लोग स्वस्थ हुए और तैंतीस सौ एक की मृत्यु हो गई। टैक्सी के लिए नहीं लेना होगा पास। खबरों के अनुसार लॉकडाउन 4.0 में कंटेनमेंट जोन के बाहर जिन सेक्टरों को राज्य सरकार ने छूट दी है, उन्हें अलग से जिला प्रशासन की अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं है। टैक्सी के लिए किसी प्रकार के पास की आवश्यकता नहीं होगी, परंतु निजी वाहनों से यात्रा करने के लिए उन्हें पास अनिवार्य होगा। टैक्सी की बुकिंग प्रारंभिक स्थान से लेकर गंतव्य स्थान तक की होगी। बीच में टैक्सी को रोककर सवारी उठाने की अनुमति नहीं होगी। झारखंड में जाने किस चीज़ में कितनी छूट। झारखंड में लॉकडाउन 4.0 में कंटेनमेंट जोन को छोड़कर मिलने वाली छूट इस प्रकार है। औद्योगिक क्षेत्र, निर्माण कार्य, सीमेंट, छड़ आदि, गोदाम, माल गोदाम, ट्रांसपोर्ट, हार्डवेयर, बिजली, दुकान, सामानों की आपूर्ति के लिए मालवाहक वाहन, सभी किताब व स्टेशनरी की दुकान, टेलीकॉम कंपनियों के रिटेल, निजी कार्यालय, ई कॉमर्स, खुदरा शराब की दुकान, नगर निगम छोड़कर पूरे जिले में मोबाइल, घड़ी, इलेक्ट्रॉनिक जैसे टेलीविजन, औद्योगिक की दुकानें, एसी, कूलर, फ्रिज, कंप्यूटर की दुकानें इत्यादि। सभी दुकानों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य होगा। किसी भी दुकान में पाँच से ज़्यादा आदमी एक समय में नहीं रहना चाहिए। दुकानों का संचालन सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक ही होगा। हिंद पीढ़ी में सात जोन बढ़े, कुल पंद्रह जोन। खबरों के अनुसार हिंद पीढ़ी में सात जोन बढ़ा दिया गया है, अब कुल पंद्रह जोन हो गए हैं। नए बने सात जोन में पाँच डीएसपी को तैनात कर उन्हें जिम्मेवारी सौंपी गई है। उनसे कहा गया है कि लॉकडाउन का उल्लंघन हुआ तो पूरी जिम्मेवारी उनकी होगी। सिमडेगा में सरकारी दुकानों का किराया माफ करने की मांग। खबरों के अनुसार शहरी क्षेत्र में नगर परिषद द्वारा आवंटित दुकानदारों के समक्ष समस्या उत्पन्न हो गई है। दुकानदारों से दो माह का किराया के साथ लेट फाइन भी लिया जा रहा है। इस संबंध में दुकानदारों ने स्थानीय प्रशासन समेत राज्य सरकार से किराया माफ करने की मांग की है। रिम्स में निःशुल्क होगी किडनी ट्रांसप्लांट। खबरों के अनुसार रिम्स में किडनी ट्रांसप्लांट के लिए किडनी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रज्ञा घोष ने सोमवार को रिम्स में योगदान दे दिया है। प्रथम तल्ले पर किडनी विभाग शुरू होगा। हम आपको बताते चले कि किडनी ट्रांसप्लांट के लिए मरीजों को निजी अस्पताल में पाँच लाख रुपए खर्च करना पड़ता है, वहीं यह काम अब मुफ्त में होगा। प्रवासी मजदूरों को हर हाल में दे काम। खबरों के अनुसार ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने विभाग सचिव को योजना के संबंध में कई निर्देश दिए हैं। मंत्री ने कहा कि योजना को धरातल पर उतारा जाए, जिससे जो मजदूर बाहर से आ रहे हैं उन्हें हर हाल में रोजगार उपलब्ध कराया जाए। प्रवासी मजदूरों के भोजन के लिए एनएच पर खुलेगा सामुदायिक किचन। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने प्रवासी मजदूरों के भोजन के लिए एनएच पर प्रत्येक 20 किलोमीटर की दूरी पर सामुदायिक किचन खोलने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने प्रोजेक्ट भवन में बातचीत के दौरान यह जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सड़क पर लोग चल भी रहे हैं और मर भी रहे हैं। हमने प्रशासन को कहा है कि राज्य के अंदर कोई भी व्यक्ति पैदल न चले, उन्हें उचित स्थान पर रहकर गंतव्य तक पहुंचाने का निर्देश दिया है। रांची के नामकुम प्रखंड को किया गया सील। खबरों के अनुसार रांची जिला के नामकुम प्रखंड के डोंगरी पंचायत अंतर्गत मोरुग टोला गांव को पूरी तरह से सील किया जा रहा है। गांव जाने वाले सड़क में बांस और बल्ली लगाकर उसे घेर दिया गया है। हम आपको बता दें कि पूरे कंटेनमेंट एरिया को सील किया जा रहा है।
लातेहार उपायुक्त ने जारी किए दिशा निर्देश। खबरों के अनुसार लातेहार उपायुक्त ने सभी से संक्रमण के बचाव को लेकर सरकार द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश का पालन करने की अपील की है। उन्होंने घरों से बाहर निकलने पर मास्क लगाने एवं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए कहा है। लॉकडाउन 4.0 में मिले छूट को एनओसी की जरूरत नहीं। खबरों के अनुसार रांची के एसडीओ लोकेश मिश्रा ने कहा कि सरकार ने जिन प्रतिष्ठानों को लॉकडाउन 4.0 में छूट दी है, उन्हें प्रशासन से किसी प्रकार की एनओसी की जरूरत नहीं है। लोग दुकान खोले, लेकिन इसमें सोशल डिस्टेंसिंग सहित सरकार के अन्य दिशा निर्देशों का पालन करना अनिवार्य होगा। महाराष्ट्र सड़क हादसे में झारखंड के चार मजदूर की मौत पर सीएम ने जताया दुख। खबरों के अनुसार महाराष्ट्र के सोलापुर में हुए सड़क हादसे में झारखंड के चार श्रमिकों की मौत पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने दुख व्यक्त करते हुए कहा कि यह दुखद घटना है। उन्होंने घायल लोगों के प्रति संवेदन प्रकट करते हुए जल्द स्वस्थ होने की ईश्वर से कामना की। हम आपको बता दें कि मंगलवार की सुबह एक बस महाराष्ट्र से झारखंड आ रही थी, जो एक खड़े हाईवा में बस ने जोरदार टक्कर मारी। इसमें बस ड्राइवर समेत चार लोगों की मौत हो गई, जबकि पंद्रह लोग घायल हो गए। रेड जोन से रांची आने वाले को चौदह दिन सरकारी क्वारंटाइन। खबरों के अनुसार रांची के उपायुक्त राय महिमापत ने जिला स्तरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक की। उपायुक्त ने कहा कि जो लोग रांची पहुंच रहे हैं, उनका किस जोन से आवागमन हो रहा है, इस आधार पर क्वारंटाइन में रखने का निर्देश दिया गया है। रेड जोन से आने वाले को चौदह दिन तक सरकारी क्वारंटाइन में रखना है, फिर टेस्ट के बाद निगेटिव रिपोर्ट आने पर छोड़ दिया जाएगा। झारखंड में इन चीज़ों पर नहीं मिलेगी छूट। खबरों के अनुसार लॉकडाउन 4.0 में कुछ चीज़ों के लिए इंतजार करना पड़ेगा, जो इस प्रकार है। राज्य में बसों के परिचालन पर अभी रोक जारी रहेगा। स्कूल, कॉलेज समेत सभी शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थाएं बंद रहेंगे। सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक या अन्य उद्देश्यों के लिए लोगों के एक जगह जमा होने पर रोक जारी रहेगी। होटल, बार इत्यादि बंद रहेंगे। मिठाई के दुकानों से सिर्फ होम डिलीवरी हो सकेगी। मंदिर, मस्जिद समेत धार्मिक स्थल अभी बंद ही रहेंगे। शॉपिंग मॉल, सिनेमा हॉल को भी खोलने की अनुमति नहीं है। नाई की दुकान और ब्यूटी पार्लर भी अभी नहीं खोले जाएंगे। पीएम से आग्रह करे बाबूलाल, कांग्रेस। खबरों के अनुसार प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता आलोक दुबे व राजेश दुबे ने भाजपा नेता व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी को पत्र लिखकर आग्रह किया है कि वे देश भर में सड़कों पर चल रहे प्रवासी मजदूरों को सहायता के लिए प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से आग्रह करें और पीएम केयर फंड में जमा राशि से मजदूरों की मदद करने की मांग करें। ट्रैफिक जुर्माना भरने की समय सीमा में छूट। खबरों के अनुसार लॉकडाउन के दौरान बिना हेलमेट वाहन चलाते पकड़े गए लोगों को जुर्माना भरने की समय सीमा में छूट मिल सकती है। ट्रैफिक एसपी ने इस दिशा निर्देश में तैयारी शुरू कर दी है। हम आपको बता दें कि लॉकडाउन के दौरान ट्रैफिक पुलिस लोगों पर पाँच करोड़ से अधिक का जुर्माना कर चुकी है।
झारखंड में 55 प्रतिशत मरीज स्वस्थ। खबरों के अनुसार स्वास्थ्य विभाग के रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में सात दिनों में मरीजों की ग्रोथ रेट 4.82 प्रतिशत रही है, जबकि डबलिंग रेट 14.7 दिन है। झारखंड में मरीज के ठीक होने की दर पचपन पॉइंट सात फीसदी है, जबकि मृत्यु दर एक पॉइंट तीन दो प्रतिशत है। पुणे से रांची पहुंचे ग्यारह सौ छप्पन प्रवासी मजदूर। खबरों के अनुसार अलग अलग राज्यों से श्रमिक स्पेशल ट्रेन से प्रवासी मजदूरों का आना जारी है। मंगलवार शाम नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर पुणे से ग्यारह सौ छप्पन श्रमिक हटिया स्टेशन पहुंचे। सभी का थर्मल स्कैनिंग की गई, उसके बाद जिला के बसों द्वारा उन्हें रवाना किया गया। शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति रद्द करने का आदेश। खबरों के अनुसार राज्य में अनियमित रूप से प्रतिनियुक्त शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति रद्द करने का आदेश दिया गया है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक आदित्य कुमार आनंद ने पत्र लिखकर सभी जिलों के जिला शिक्षा अधीक्षक को निर्देश दिया है। रांची के 16 इलाके कंटेनमेंट जोन मुक्त। खबरों के अनुसार रांची जिला के अंतर्गत आने वाले 16 इलाकों को कंटेनमेंट जोन से मुक्त कर दिया गया है। कंटेनमेंट जोन मुक्त जिला इस प्रकार है: करांची, बेड़ो, मोरो इटकी, बांसटोली, पिस्का मोड़ इत्यादि। जेपीएससी में स्क्रूटनी कमेटी बने बंधु तिर्की। खबरों के अनुसार छठी जेपीएससी को लेकर विधायक बंधु तिर्की मुख्यमंत्री Hemant Soren को 10 बिंदुओं का मांग पत्र सौंपा है और आग्रह किया है कि छठी जेपीएससी परीक्षा में अनियमितता को देखते हुए अविलंब स्क्रूटनी कमेटी का गठन किया जाए। संदेश आपके नाम। मेरे प्रिय तीन लाख से अधिक दर्शकों, आप सभी को इतना प्यार देने के लिए मेरे टीम की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी तीन लाख दर्शकों से विनती है, नम्र निवेदन है कि आज आप सभी अपने अपने 10 व्हाट्सएप मित्रों के पास इस वीडियो को शेयर करें, जिससे कि Jharkhandi News का पूरा झारखंड में विस्तार हो सके। मुझे आप पर पूरा आशा और विश्वास है कि आप आज अपने 10 मित्रों के व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर करेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.